अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ समीना। आज बनाऊँगी मटर वाले चावल। सब्ज़ मिर्चें लिए मैंने तकरीबन छः सात, उन्हें काट लिया। इस तरह नमक लिया मैंने तकरीबन दो चम्मच, ज़ीरा लिया एक चम्मच, छोटी इलायची ली है तीन, दालचीनी ली है दो टुकड़े, दस बारह मैंने काली मिर्चें ली हैं, एक बड़ी इलायची ली है, छः सात लौंगे लिए हैं, एक टमाटर, अदरक लहसुन को मैंने इकट्ठा ब्लेंड किया है, दो प्याज काट ली हैं, दो प्याली मैंने मटर लिए हैं और डेढ़ गिलास चावल लिए हैं बासमती। एक पतीला लिया मैंने, फ्लेम ऑन कर दिया, मैं डालूँगी कुकिंग ऑयल। ऑयल डाला मैंने तकरीबन एक कप। अब मैं डाल दूँगी प्याज। प्याज को ब्राउन कर लूँगी। अब मैं डाल दूँगी टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ में गरम मसाला डाल दूँगी सारा। अब मैं नमक डाल दूँगी। सब्ज मिर्चें डाल दूँगी। अब मैं मसाले को तीन चार मिनट तक भून लूँगी। मसाले को मैंने तीन चार मिनट तक भून लिया अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर मटर। अब तीन चार मिनट इस मटर को भून लूँगी। मटर को मसाले के साथ मैंने तकरीबन चार पाँच मिनट भून लिया है। अब मैं डाल दूँगी पानी। चावल मेरे पास डेढ़ गिलास थे तो पानी मैं डालूँगी तकरीबन तीन गिलास। अब मैं इसे ढककर पकाऊँगी बॉयल आने तक। अब मैं डाल दूँगी चावल। चावलों को मैंने तकरीबन बीस मिनट पहले भिगो दिया था। अब मैं इसे कवर कर दूँगी पानी खुश्क होने तक।
चावलों का पानी खुश्क हो चुका है। अब मैं इसे दम पे रख दूँगी। छः सात मिनट के लिए फ्लेम को लो कर दूँगी। चावलों को दम पे रखे हुए तकरीबन छः सात मिनट हो चुके हैं, चावल रेडी हो चुके हैं। अब मैं फ्लेम बंद कर दूँगी, अब मैं निकालूँगी प्लेट में। मटर पुलाव मैंने प्लेट में निकाल ली है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।